हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। दोस्तों, कोमल के देवर नमन सचदेवा का व्लॉग आया है आफ्टर थ्री मंथ्स। लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थे उनके व्लॉग को देखने के लिए, क्योंकि आप सभी को पता है कुछ लोगों ने नमन से क्वेश्चन किए थे, उनका रिप्लाई नमन ने दिया था पारस ठकराल की फैमिली और कोमल के बारे में कि आखिर कोमल क्यों उनके परिवार से अलग रहती है और क्यों उनके व्लॉग में नहीं आती है। और कोमल ने भी इंस्टा पर अपना एक रील्स वगैरह डाला था जिसमें वो अपना जो भी सामान होता है, जैसे करवा चौथ के बाद जो दिया जाता है, वो अपनी सास और ससुर को ना देकर अपने दादा ससुर को दे रही है। तो लोग कोमल को यहाँ पर ट्रोल कर रहे हैं और नमन के व्लॉग में भी कोमल और अमित अमृत दोनों दिखाई नहीं दिए हैं। तो लोगों का कहना है कि कोमल सच में बहुत ज़्यादा गलत है, एक साल भी शादी को नहीं हुए तो कम से कम इस फैमिली के साथ तो बना सकती थी। कोमल अपने आप को अच्छा भी दिखा सकती थी एक्चुअली में व्लॉग्स वगैरह में आकर नमन के साथ, क्योंकि कोमल अपने भाई पारस ठकराल के व्लॉग में भी आती रही है और उससे पहले कोमल मतलब अपने भी व्लॉग बनाती थी। उनका मतलब ठकराल फैमिली व्लॉग से एक फैमिली चैनल है जिसमें वो अपने व्लॉग्स अच्छे से इतना ज़्यादा बोलती थी, बट अब अचानक से वो नमन के व्लॉग में क्यों नहीं आती है, वो ना ही वो अपने हस्बैंड को आने देती है और एक्चुअली में वो अपने फैमिली से अलग हो रही है। जो चीज़ें सास को दी जाती है ना, एक्चुअली में वो अपने दादा ससुर को दे रही है। नमन ने ये भी दिखाया कि उसकी मम्मी किस तरह से मतलब वो दे रही है, क्योंकि एक्चुअली में शायद इनके जो मम्मी की सास नहीं है, ससुर जी हैं, तो उनको ही दिया जाता है जो भी नेक वगैरह दिया जाता है, जो भी करवा चौथ पर होता है वो उपहार वगैरह। तो कोमल को अपनी सास या ससुर को देना था, उसकी सास जिंदा थी तो सास को देना था और एक बहू होने का फ़र्ज़ निभाना था, बट कोमल ने ऐसा नहीं किया और अपने दादा ससुर को ये सब चीज़ें दे रही हैं। बट अभी तक कोमल ने इसके बारे में कुछ भी नहीं किया। कोमल को ट्रोल कर रहे हैं लोग और आप सभी को पता है कोमल की सेकंड मैरिज थी और सब लोग सोच रहे थे कोमल गलत नहीं है, उनके पहले वाले ससुराल वाले गलत थे, क्योंकि उसके पहले वाले ससुराल में जब उसके हस्बैंड ने इसको एक्सपोज किया था किस तरह से ये अपनी किस दिन की बेटी को छोड़कर अपने मायके आ गई थी और फिर वापस कभी गई ही नहीं। बाद में इनका डाइवोर्स वगैरह हुआ था और बाद में काफ़ी साल, तीन चार साल बाद शादी हुई है इनकी। तो लोगों ने सोचा चलो शायद अब ठीक हो जाएगा सब कुछ। अब लोग कोमल को गलत बता रहे हैं, इसलिए ही मतलब इसके इस नेचर की वजह से शायद उसकी ससुराल में नहीं बन पाई होगी। अपने आप को हीरोइन समझती है, पता नहीं लोग किस किस तरह की बातें कर रहे हैं। और एक्चुअली में एक लड़की को मतलब अपने आप को सही प्रूफ करने के लिए सही सही समय होता है। अगर उसकी सेकंड मैरिज है, उनके सास ससुर सब मतलब ये अच्छा मतलब बिहेव करते हैं उनके साथ, तो उनको उनके साथ ही रहना चाहिए। और चलो इनकी अच्छे से बनती भी नहीं है, अलग भी रहते हैं, तो उस समय पर जैसे कोई त्यौहार तीज वगैरह होते हैं तो ये शगुन वगैरह जो होता है उसका सास का हक होता है, सास को देना चाहिए। क्योंकि इस व्लॉग के बीच में ही इसकी सास कहते हुए नज़र आ रही है कि बेटा जो मेरी कुछ इच्छाएं रह गई हैं वो तेरी वाइफ आने के ऊपर शायद पूरी हो जाएंगी। तो कहीं ना कहीं उसकी सास को भी बुरा लगता है ये सब चीज़ें जो कोमल उसके साथ कर रही है। वो भी चाहती थी उसकी बहू उनके साथ इस तरह से बिहेव करे, वो भी अपनी बहू के लिए कुछ अच्छी चीज़ें लेकर आए, बहू उसका सम्मान करे, बट ऐसा नहीं हो पा रहा है। आखिर क्यों नहीं हो पा रहा है ये तो हम किसी के फैमिली के बारे में नहीं कह सकते, बट अभी सभी कोमल और पारस को ही गलत बता रहे हैं और जहाँ पर स्नेहा और स्नेहा को सब अच्छा बोल रहे हैं, क्योंकि स्नेहा के साथ भी सेम टू सेम यही चीज़ें हुई, उन्होंने अपना सब कुछ दिया लेकिन उसके साथ भी चीट हुआ है और पारस ने उसके ऊपर ही गलत इल्ज़ाम लगा दिए थे।